मानसून की विदाई के लिए स्थितियाँ अनुकूल होती जा रही हैं। मौसम विभाग के ताजा अपडेट के मुताबिक दिल्ली, पंजाब, चंडीगढ़ से मानसून की विदाई हो गई है। वहीं जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, पश्चिमी उत्तर प्रदेश के कुछ हिस्सों से भी मानसून विदा हो गया है। इन राज्यों में आने वाले दिनों तक आसमान बिल्कुल साफ रहने के आसार हैं। मौसम विभाग के मुताबिक देश के कई राज्यों में भारी बारिश की भी संभावना है। आईएमडी के ताजा पूर्वानुमान के मुताबिक आज यानी 30 सितंबर को झारखंड, उड़ीसा सहित 10 राज्यों में येलो अलर्ट भी जारी किया गया है। इन राज्यों में गरज चमक के साथ हल्की से मध्यम बारिश की संभावना है। वहीं दक्षिणी भारत के कर्नाटक, आंध्र प्रदेश और तेलंगाना के कुछ स्थानों पर भारी बारिश की चेतावनी दी गई है। स्काईमेट वेदर के मुताबिक पश्चिम मध्य बंगाल में आंध्र प्रदेश तट के पास एक चक्रवाती परिसंचरण औसत समुद्र तल से डेढ़ किलोमीटर ऊपर तक फैला हुआ है। उत्तरी अंडमान सागर से मध्य बंगाल की खाड़ी में आंध्र प्रदेश तट तक एक पूर्व पश्चिम ट्रफ रेखा औसत समुद्र तल से तीन दशमलव एक किलोमीटर ऊपर बनी हुई है। अक्टूबर के आसपास एक चक्रवाती परिसंचरण पूर्वोत्तर और उससे सटे पूर्वी मध्य बंगाल की खाड़ी में उभरने की उम्मीद है। इसके प्रभाव से कुछ राज्यों में अगले कुछ दिन अभी भी बारिश की संभावना है। मौसम विभाग के मुताबिक शुक्रवार को आज झारखंड, पश्चिम बंगाल, उड़ीसा, तटीय आंध्र प्रदेश, यमन, रायलसीमा, तमिलनाडु, पुदुचेरी, आंतरिक दक्षिण कर्नाटक, आंतरिक उत्तरी कर्नाटक, तेलंगाना, मध्य महाराष्ट्र, कोंकण, गोवा, अंडमान और निकोबार द्वीप समूह के में आज गरज चमक के साथ हल्की से मध्यम बारिश हो सकती है। इसके अलावा कई राज्यों में भारी बारिश की भी संभावना है। वहीं दिल्ली सहित कई राज्यों में गुरुवार को ही मानसून विदा हो गया था। मौसम विभाग के अनुसार शुक्रवार को आंशिक रूप से बादल छाए रहेंगे, लेकिन वर्षा नहीं होगी। अधिकतम तापमान 35 डिग्री सेल्सियस तो न्यूनतम 23 डिग्री सेल्सियस रहने का अनुमान है। तीन अक्टूबर तक मौसम ऐसा ही बना रहेगा। स्काईमेट वेदर के विशेषज्ञों का कहना है कि मानसून खत्म होने के बावजूद बंगाल की खाड़ी पर कम दबाव का निम्न क्षेत्र के कारण बनने के कारण चार पाँच अक्टूबर से दो तीन दिन तक दिल्ली में बारिश हो सकती है। Bureau report, market times TV.